रत्ना ने अपने बेटे मोहन को बुलाया। बेटा मोहन, दुकान से ये सामान ले आना बेटा।
माँ, आपको तो पता है मेरा काम चल रहा है घर से।
तो क्या हुआ बेटा? मैं जा सकती तो खुद ही चली जाती, तुझसे ना कहती। एक बार दुकान चला जा बेटा।
अब ठीक है, दीजिए।
मोहन बाज़ार का बैग और लिस्ट लेकर निकल गया। रत्ना ने इधर उधर देखा और कहा, घर खाली है, एक बीड़ी पी लेती हूँ, किसी को पता नहीं चलेगा। रत्ना बीड़ी जलाकर मस्त पीने लगी। हम्म, कितना मज़ा आता है बीड़ी पीकर। ये लास्ट बीड़ी बची थी, खत्म हो गई। मोहन को दुकान पर भेजा है, बस चमन उसे एक पैकेट बीड़ी दे दे। चमन उस दुकानदार का नाम था जिसके पास रत्ना ने मोहन को भेजा था। चमन को पता था कि रत्ना चाची बीड़ी पीती है। मोहन की दुकान पर पहुँचते ही उसने कहा,
राम राम मोहन भैया, क्या चाहिए? राम राम चमन भाई, ये माँ ने लिस्ट भेजा है। अब मुझे दीजिए, मैं सब कुछ दे देता हूँ।
चमन ने लिस्ट और बैग ले लिया और सारा सामान देने के बाद बैग में एक पैकेट बीड़ी भी भर दी।
ये लीजिए मोहन भैया, जाके ये बैग सीधा रत्ना चाची के हाथ में दे देना।
मोहन बैग लेकर चला गया और रत्ना के हाथ में बैग देकर काम पर बैठ गया। रत्ना ने बैग खोला और एक पैकेट बीड़ी देखकर मुस्कुराकर कहा, <laughs> ये चमन बड़ा समझदार है, हर रोज मुझे एक पैकेट बीड़ी भेज देता है। रत्ना को तो बीड़ी पीने की बुरी आदत थी। उधर उसी वक्त कॉलेज के बाहर खड़ी होकर करुणा एक के बाद एक सिगरेट फूंक रही थी। तब उसकी एक सहेली ने कहा, रीमा, इतनी सिगरेट पीना अच्छी बात नहीं है, तबीयत खराब हो जाती है, बाद में बच्चा लेने में भी दिक्कत होती है। चुप रह, ज़्यादा माँ मत बन मेरी, मुझे सिगरेट पीना अच्छा लगता है, मैं पीऊँगी। करुणा चेन स्मोकर थी, दिन में दो पैकेट सिगरेट तो वो यूँ ही खत्म कर देती थी। उसकी माँ ने उसे बहुत बार मना किया था, लेकिन वो सुनने वालों में से नहीं थी। इतने में करुणा के लिए मोहन का रिश्ता आया और कुछ दिनों में शादी भी हो गई। करुणा ससुराल चली गई। उसकी माँ ने फ़ोन पर कहा, बेटी, अब ससुराल चली गई है, सिगरेट पीने के बारे में सोचना भी मत। ठीक है माँ, मैं कोशिश करूँगी। करुणा ने पूरा दिन सिगरेट के बिना गुजार दिया। उसने खाना बनाया। खाना खाकर उसके ससुर हरिहर ने कहा,
वाह बहू, तुम खाना बहुत अच्छा बनाती हो। तुम इस घर में नहीं आई हो, ये लो तुम्हारा तोहफा।
हरिहर ने करुणा को तोहफा दिया। मोहन ने भी करुणा को तोहफा दिया। सभी करुणा से बहुत खुश थे। इतना अच्छा परिवार देखकर करुणा ने भी मन ही मन सोचा, अब मैं सिगरेट छोड़ ही दूँगी। इतना अच्छा परिवार मिल गया है मुझे, सिगरेट पीने की वजह से सब कुछ बर्बाद ना हो जाए। वो रात को खाना खाकर सो भी गई, लेकिन तब जाकर उसे सिगरेट की तलब मची। रात को खाना खाने के बाद सिगरेट पीना कितना अच्छा लगता है। घर में तो मैं रोज सिगरेट पीती थी, लेकिन अब क्या करूँ, सिगरेट पिए बिना नींद थोड़ी आएगी। सिगरेट और बीड़ी का नशा बहुत खतरनाक है, एक बार चढ़ जाए तो छूटने का नाम ही नहीं लेता है। इसीलिए आज करुणा को भी नींद नहीं आई। रात के दो बज गए, तभी उसे बीड़ी की स्मेल आई।
अरे, ये बीड़ी की सुगंध कहाँ से आ रही है? बीड़ी की स्मेल सूंघ कर वो और बिस्तर पर रह नहीं पाई। करुणा कमरे से बाहर गई। बीड़ी की स्मेल को फॉलो करते हुए वो बाथरूम तक पहुँच गई। बाथरूम का दरवाज़ा खुला ही था। उसने देखा उसकी सास बाथरूम में खड़ी होकर बीड़ी पी रही है। माची, आप? करुणा को देखकर रत्ना भी घबरा गई। बहू तुम? अ, अरे ये क्या हुआ? तुमने मुझे इस हालत में देख लिया। बहू प्लीज़ किसी को बताना मत कि मैं बीड़ी पीती हूँ। माँ जी आराम से आराम से। सिगरेट तो मैं भी पीती हूँ। आज पूरा दिन सिगरेट नहीं पिया, इसीलिए बिस्तर पर तड़प रही थी। लेकिन आपकी बीड़ी की खुशबू मुझे यहाँ खींच लाई। सच? तुम भी मेरी तरह। <laughs> ये तो गजब हो गया बहू। आओ आओ, एक साथ बीड़ी पीते हैं। हाँ माँ जी, दीजिए ना। करुणा ने रत्ना से बीड़ी ली और दो बार फूंक कर कहा आ हा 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 ये कहते हैं ज़िंदगी। अब जाकर मन को शांति मिली। <laughs> मुझे तो यकीन ही नहीं हो रहा कि खुद की बहू के साथ बीड़ी पी रही हूँ। <laughs> अब से तुम्हारे ससुर जी और मोहन के ऑफ़िस चले जाने के बाद हम एक साथ बीड़ी पियेंगे और रात को यहाँ बाथरूम में बीड़ी पियेंगे, ठीक है? ठीक है माँ जी, जैसा आप कहो, आप बुज़ुर्ग हो। <laughs> कहते हैं जब दो नशेड़ी एक साथ मिल जाएँ तो दोनों नशे में खो जाते हैं और अच्छे दोस्त बन जाते हैं। रत्ना और करुणा के साथ भी ऐसा ही हुआ। दोनों में उम्र का फ़र्क तो बहुत ज़्यादा था, लेकिन बीड़ी पीते पीते वो इस फ़र्क को भूल गए और नशे में खो गए। अगले दिन मोहन और हरिहर काम पर निकल गए। रत्ना ने बीड़ी निकाल ली। करुणा ने कहा, माँ जी, आपने कभी सिगरेट पिया है? नहीं बहू, सिगरेट महँगा होता है, मेरे पास उतने पैसे नहीं हैं। चलिए, आज मैं आपको पिलाती हूँ। करुणा चमन की दुकान में चली गई। भैया, एक पैकेट सिगरेट देना।
<laughs> अरे वाह भाभी, आते ही शुरू कर दिया। सास बहू में दोस्ती हो गई है लगता है।
हाँ भैया, जल्दी से सिगरेट दो, मैं और माँ जी मिलकर पियेंगे। करुणा सिगरेट लेकर घर गई और सास के साथ पीने लगी। सिगरेट पीकर रत्ना को और मज़ा आया। इसके बाद दोनों सिगरेट और बीड़ी के नशे में धुन हो गए। रात को छुपकर बाथरूम में सिगरेट पीने लगे। ऐसे ही एक साल बीत गया और उसके बाद करुणा गर्भवती हो गई। घर के सभी लोग बहुत खुश हुए। अरे वाह बहू, अब जाकर तूने कुछ अच्छा काम किया है। घर में बच्चा आएगा, कितनी खुशी की बात होगी। हाँ माँ जी, मेरा भी सपना था कि मैं एक दिन माँ बनूँगी। करुणा माँ बनने के सपने में खो गई, लेकिन अगले ही दिन उसके पेट में बहुत दर्द होने लगा। मोहन उसे अस्पताल ले गया और डॉक्टर ने कहा,
देखिए, बुरी खबर है, बच्चा अब ज़िंदा नहीं रहा, मिसकैरेज हो गया है।
ये सुनकर करुणा रो पड़ी। नहीं, ये नहीं हो सकता, मैं माँ बनना चाहती हूँ।
देखिए, माँ बनना चाहती हैं तो स्मोकिंग छोड़ दीजिए। स्मोकिंग? लेकिन करुणा तो स्मोकिंग नहीं करती है। कैसे नहीं करती है? हमारा टेस्ट बता रहा है कि यह बच्चा स्मोकिंग करने की वजह से ही मर गया है।
अब करुणा शर्म और गिल्ट से मुँह छुपाने की जगह ढूंढ नहीं पाई। हाँ मोहन, मैं बीड़ी सिगरेट पीती हूँ, मुझे माफ़ कर दो, मुझसे गलती हो गई।
स्मोकिंग करने की वजह से बच्चा मर गया है, ये सुनकर रत्ना भी रोने लगी। बहू, ये क्या हो गया? <laughs> हमारी गलती की सजा उस नन्हे बच्चे को मिल गई। अब से मैं कभी बीड़ी सिगरेट नहीं पीऊँगी, कभी नहीं पीऊँगी। <laughs> मैं भी नहीं पीऊँगी माँ, मैं वादा करती हूँ। <laughs> इस हादसे के बाद दोनों को अकल आई। इसके बाद दोनों ने कभी बीड़ी सिगरेट को हाथ नहीं लगाया। एक साल के अंदर करुणा फिर से गर्भवती हो गई और उसे एक नन्हा सा सुंदर सा बच्चा भी हुआ। माँ होने के एहसास ने उसके सारे दुख भुला दिए और वो अपने परिवार के साथ सुकून की ज़िंदगी जीने लगी।